अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the another new video mothervlogs में आप सभी का welcome है। मैं अपने दोनों बेबी बॉयज़ के अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में, और दोनों में प्लेसेंटा, प्लेसेंटा सेगमेंट, पोजीशन वगैरह कैसी थी वो सब कुछ डिटेल में बताऊंगी। तो आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता है, because यहाँ पर babyboy के प्लेसेंटा और उनकी सेगमेंट क्या थी वो जानेंगे। तो आज का जो क्वेश्चन है वो है एंटीरियर अपर सेगमेंट प्लेसेंटा के बारे में। तो मैं यहाँ अपनी दो प्रेगनेंसी की अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट शेयर करने वाली हूँ विथ प्रूफ। तो बने रहिए वीडियो में एंड तक, बहुत अच्छी जानकारी शेयर करने वाली हूँ। ऐसे कितने लेडीज़ हैं जो मेरे चैनल से जुड़ी हैं, उनकी जो सेम दो प्रेगनेंसी में सेम एक्सपीरियंस रहा है। और डायरेक्टली कहूँ तो, तो हमेशा मेरे बेबी बॉयज़ के टाइम ये सेम रहा है मेरा। तो ऐसा बहुत रेयर होता है कि सेम हो, प्लेसेंटा भी सेम हो, बेबी जेंडर भी सेम हो, प्लेसेंटा भी, और सब कुछ मिलता जुलता हो। तो ऐसा कितने लेडीज़ के साथ हुआ है कि अगर babyboy है तो सेम प्लेसेंटा है, babygirl है तो सेम प्लेसेंटा है, तो एक्सपीरियंस सेम है, सिम्टम्स भी सेम है, साइन एंड सिम्टम्स जिसे हम कहते हैं, मॉर्निंग सिकनेस वो भी मैच करता था, हर एक चीज़ बिल्कुल सेम टू सेम है। तो यहाँ पर मैं अपनी दो बेबी बॉयज़ के अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट शेयर कर रही हूँ, जिसमें ऑलमोस्ट सब कुछ एक्सपीरियंस वगैरह सेम ही था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आपको जो है इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ प्लेसेंटा जो है, placenta upper segment, anterior upper segment placenta किसका होता है। तो बहुत सारे क्वेश्चन रिसीव होते हैं। तो यहाँ पर मेरा placenta is anterior upper segment है, तो ये boy का है या फिर girl का है, किसका है। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन मुझे आए दिन रिसीव होते रहते हैं। तो मैं बता दूं ये मेरे babyboy की अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट है एट मंथ की। तो एट मंथ में भी, भी मेरा प्लेसेंटा जो है एंटीरियर अपर सेगमेंट ही था। और ये एट मंथ की अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट विद प्रूफ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। नाइन मंथ की भी शेयर करूँगी। तो यहाँ पर साथ ही में नाइन मंथ की भी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट है और हम बात कर रहे हैं प्लेसेंटा की। तो प्लेसेंटा आप देख सकते हैं, placenta is anterior upper segment. Eight month में भी अपर सेगमेंट था, नाइन मंथ में भी अपर सेगमेंट था, और एंड ऑफ द डिलीवरी तक भी मेरा प्लेसेंटा अपर सेगमेंट ही था। और मुझे हुआ था babyboy. और ये नाइन मंथ की आप देख सकते हैं यहाँ पर थर्टी नाइन वीक्स मुझे चल रहे थे। और बेबी के बारे में बता दूं तो he is a babyboy. और मुझे हुआ था सी सेक्शन। क्यों हुआ था ये रीज़न जो है मैं अपनी ऑलरेडी वीडियोस में बता चुकी हूँ, उसका रीज़न डिटेल में अवेलेबल है मेरे चैनल पे, तो विजिट ज़रूर करना वहाँ पर। तो बता दूँ मैं प्लेसेंटा अपर सेगमेंट किसका होता है। तो यहाँ पर मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मुझे हमेशा से बेबी बॉयज़ के टाइम ही प्लेसेंटा जो है अपर सेगमेंट रहा है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में, सॉरी नेक्स्ट जो है बेबी के बारे में बात करते हैं, नेक्स्ट रिपोर्ट लाती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ईयर भी आप चेंज है देख सकते हैं, विद प्रूफ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर भी ये मेरी जो लास्ट जो प्रेगनेंसी थी इसमें भी मेरा प्लेसेंटा देख सकते हैं, placenta is anterior upper segment, यानी ये भी एक babyboy की अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट है जो कि विद प्रूफ शेयर कर रही हूँ मैं। सेवन मंथ की अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट है, ट्वेंटी नाइन वीक्स आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, विद प्रूफ देख लीजिए बेबी का एफ एच आर वेट वगैरह। तो प्लेसेंटा यहाँ पर भी मुझे babyboy हुआ था, because रीज़न इतना कॉन्फिडेंटली बोलने का कि ऑलरेडी डिलीवर हो चुके हैं मेरे बेबी बॉयज़। मुझे तीन बेबी बॉयज़ का experience है, तो तीनों बेबी बॉयज़ में से एक babyboy मेरा नॉर्मल हुआ है और एक babygirl मुझे नॉर्मल हुई है, और बाकी के दो बेबी बॉयज़ जो मेरे सी सेक्शन से हुए हैं। रीज़न जो है मेरी लॉन्ग वीडियो में available है, विजिट ज़रूर करना। आई बटन में या फिर डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक आपको मिलेगा, विजिट ज़रूर से करना। तो ये है नाइन मंथ की अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट जो कि ओरिजिनल इस वक्त मेरे पास नहीं है। तो हम बात कर रहे हैं प्लेसेंटा की, तो placenta anterior wall upper segment grade third maturity. तो मेरे जो बेबी बॉयज़ हैं, डायरेक्टली कहूँ तो मेरे जो बेबी बॉयज़ हैं उनके टाइम प्लेसेंटा एंटीरियर ही था, और जो प्लेसेंटा की पोजीशन वगैरह जो कहते हैं वो अपर सेगमेंट ही था। तो विद प्रूफ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये ईयर भी मेंशन है, आप देख लेना। दो हज़ार बाईस में हुए थे मेरे babyboy लास्ट जो मेरी प्रेगनेंसी की journey है, और ये दो हज़ार उन्नीस में हुए थे। तो ये भी देख लेना, आपको ईयर भी मेंशन मिल रहा है और reports भी डिफरेंट है, आप देख सकते हैं विद प्रूफ यहाँ पर। और ये सॉरी चार reports मैं आप लोगों को दिखा रही थी, और ये दो अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट है, मेंशन कर रही हूँ, ईयर भी देख लेना, और ये दो अलग हैं। तो मेरे बेबी बॉयज़ के टाइम ये था मेरा personal experience. उम्मीद करती हूँ आज की इस वीडियो के ज़रिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो आप लोगों का कैसा experience है, अगर बेबी जेंडर सेम है तो क्या आपका प्लेसेंटा सेम था, आपका experience सेम था, कैसा था experience वो भी ज़रूर बताना। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करते जाना, एक प्यारा सा कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो। ऐसे ही interesting helpful videos are available in my chanel, तो ऐसे ही मेरी वीडियोस के देखते रहना, सपोर्ट करते रहना। Thank you so much, stay safe, happy and healthy.